Welcome in learning S GGBHI learning S GGBHI के इस अनोखी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम सीखेंगे ms dos यानी कि what is M S DOS M S DOS क्या है? तो चलिए सबसे पहले इसके बारे में जान लेते हैं। MS dos personal computer का पहला रूप है। ms dos का पूरा नाम माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम है। डॉस उपयोगकर्ता और कंप्यूटर के बीच संपर्क के माध्यम से कार्य करता है। ms dos हमारे आज के ऑपरेटिंग सिस्टम का ही पहले वाला रूप है। असल में आज हम जो विंडोज़ सेवन, एट या मैक ओ एस का इस्तेमाल करते हैं, शुरू से ही ऐसा नहीं है। पहले के कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम पूरी तरह से कमांड आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम हुआ करते थे, जिनको हम कमांड देकर अपने काम किया करते थे। ऑपरेटिंग सिस्टम और उनके प्रकार कई तरह के होते हैं। पहले कंप्यूटर केवल वैज्ञानिकों और रक्षा विभाग के कामों के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, लेकिन बाद में इन्हें आम लोगों के लिए प्रचलन में लाया गया। इसलिए एक ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़रूरत पड़ी जो आम यूज़र के लिए भी चलाने में आसान हो। ये कंसोल मोड यानी लिख लिख कर आदेश आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम था पहले, जिसमें माउस का उपयोग नहीं होता था और न ही इसमें हम ग्राफिक्स के साथ कुछ काम कर सकते थे। बस इसमें टेक्स्ट के डायरेक्टरी तैयार कर सकते थे, फाइल बना सकते थे, उन्हें सेव कर सकते थे और इसमें कमांड बेस सारी काम होती थी। तो इसलिए इसमें काम करने के लिए हमें बड़े-बड़े कमांड बहुत सारे याद करने पड़ते थे और जिसको जितना कमांड याद हो गया वो उतना ही ज़्यादा इसमें डॉस में काम कर पाता था। बाद में इसे माइक्रोसॉफ्ट द्वारा खरीद लिया गया, इसी वजह से इसे ms dos के नाम से भी जाना जाता है और इसमें विकास करके माइक्रोसॉफ्ट ने इसका विंडोज संस्करण पेश किया जो पूरी तरह से ग्राफिक्स आधारित कामों पर चलते हैं, जिसमें माउस का उपयोग हो सकता है और इसी वजह से कंप्यूटर को इस्तेमाल करना बहुत ही आसान हो गया है। आज हम विंडो एक्सपी या किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं, उन सब का आधार डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम ही है। तो हमने जाना कि ms dos क्या है और कैसे काम करता है। ms dos का एक और छोटा सा एग्जाम्पल अगर हम देखना चाहें तो सीधी भाषा में कह सकते हैं कि इसमें जो भी काम होते हैं वो कमांड बेस होते हैं। कमांड बेस यानी कोई भी चीज़ आपको करना है तो उसके लिए आपको कुछ कमांड लिखने पड़ेंगे और उसके बाद वो जो है वर्क आप कंप्यूटर से करवा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं ms dos कैसा है और उसका उपयोग कैसे करते हैं। यह हम अभी अपने कंप्यूटर के डेस्कटॉप बैकग्राउंड पे हैं। अब देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले सीखेंगे ms dos को ओपन कैसे करते हैं, खोलते कैसे हैं। तो ms dos को ओपन करने के लिए अपने टास्क बार में स्टार्ट बटन जो बना हुआ है उस पर क्लिक कीजिए और उसके बाद जाइए ऑल प्रोग्राम्स, उसके बाद क्लिक कीजिए एसेसरीज पे। ठीक, उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कमांड प्रॉम्प्ट, यही है कमांड बेस यानी कि cmd। इसको आप ओपन कर सकते हैं। इसे ही ms dos कहा जाता है, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसको यहाँ से क्लिक करके इसको आप ओपन कर सकते हैं। दूसरे तरीके से अगर इसको ओपन करना चाहे तो इसका रन कमांड हम लिख सकते हैं। अपने कीबोर्ड में विंडो की के साथ आर प्रेस कीजिए। ठीक है, विंडो की के साथ आर दबाने के बाद यहाँ पे लिखिए C M D, C M D। उसके बाद यहाँ पे माउस से आप क्लिक कर सकते हो ओके बटन पे या अपने कीबोर्ड से एंटर कर सकते हैं। चलिए कीबोर्ड से एंटर करते हैं तो देखिए ये जो है cmd ओपन हो चुका है। तो इस तरह से आप cmd को ओपन कर सकते हैं। इस वीडियो ट्यूटोरियल में इतना ही, आगे हम फिर सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में।
और भी वीडियो ट्यूटोरियल देखने के लिए और सीखने के लिए लर्न इन एच का ये यूट्यूब चैनल है। यहाँ पे क्लिक करके इस रेड कलर के बटन पे क्लिक करके इसको यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए। या अगर आप इसके किसी वीडियो को प्ले करके देख रहे हैं तो देखिए वीडियो के नीचे ये रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, यहाँ पे क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पे क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि लर्न इन एच जी का वीडियो ट्यूटोरियल आपको कैसा लग रहा है। और अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जब भी कोई नया वीडियो इस पे अपलोड किया जाएगा या डाला जाएगा तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मेल द्वारा प्राप्त हो जाएगी। देखते रहिए लर्न इन एच और सीखते रहिए। धन्यवाद, थैंक यू।